आज हम लोग बात करते हैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण एक्ट के बारे में, जिसको NDPS act कहा जाता है। NDPS act आपको पता है कि इसको हिंदी में इसका नाम होगा स्वापक द्रव्य एवं मनः प्रभावी पदार्थ अधिनियम 1985। आपको पता है जो नशा है, नशाखोरी की जो बीमारी है वो सिर्फ दारू से नहीं आती है। कई सारे आपको पता है प्राचीन काल में जब आप पुराने लिटरेचर पढ़ते हैं, पुराने स्क्रिप्चर पढ़ते हैं, पुराने, अ, किताबें पढ़ते हैं, तो उसमें बहुत प्रकार के भांग, जैसे शंकर जी भांग पिया करते थे ना, तो और, और कई सारे, अ, देवी देवताओं के बारे में, सोमरस के बारे में मेंशन है प्राचीन किताबों में, सोमरस हुआ करता था। तो इसी प्रकार से आपको पता है कई सारे पौधे होते हैं ना, जैसे अफीम एक पौधा होता है, कोक एक पौधा होता है, ये कई सारे पौधे होते हैं जिनका इलीगल तरीके से यूज़ करके ना, अवैधानिक तरीके से प्रयोग करके समाज में विसंगति को व्याप्त किया जाता है, लोग नशे के शिकार हो जाते हैं। तो गवर्नमेंट को उन-, अ, 1985 तक ऐसा लगने लगा कि इनके ऊपर भी प्रतिबंध होना चाहिए। अफीम की खेती ऐसे सरेआम कर कर के युवाओं को पथभ्रष्ट करने का काम जो है नहीं होना चाहिए। आपको पता है एक खूबसूरत मूवी आई थी, अ, उस मूवी का नाम था उड़ता पंजाब। ये मूवी काफ़ी न्यूज़ में थी, काफ़ी चर्चे में थी, क्योंकि इस मूवी में ये दिखाया गया था कि छोटे-छोटे बच्चे, जवान, नौजवान किस प्रकार से ड्रग एडिक्ट हो जाते हैं ना, और उसमें अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेते हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग इस अधिनियम के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। इस अधिनियम की धारा आठ, धारा आठ जो क्या कहती है, कुछ संक्रियाओं पर प्रतिषेध, मतलब कुछ प्रकार की क्रियाएं हैं, कुछ प्रकार के काम हैं जिनको प्रतिषेध है, जिनको नहीं करना है। जैसे कोका की खेती या किसी भाग का संग्रह, कोका एक प्रकार का पौधा होता है, तो कोका की खेती या कि उसके किसी भाग का संग्रह या भंडारण नहीं करना है। अफीम पोस्ता या किसी कैनोबिस के पौधे की खेती ना, अफीम पोस्ता या कैनेबिस उसको इंग्लिश में कहा जाता है, ठीक। किसी स्वापक औषधि, किसी स्वापक औषधि मतलब ऐसी औषधि जिसको पी के आप मद होने लगे, मदमस्त होने लगे, या मना प्रभावी पदार्थ का उत्पादन, विनिर्माण, भारत में आयात या भारत से निर्यात, अंतर्राज्यीय आयात निर्यात, विक्रय क्रय, परिवहन, उपभोग या भारत से बाहर निर्यात नहीं करेगा ना। तो आपको पता है इन क्रियाओं पर क्या है, प्रतिषेध है। प्रतिषेध का मतलब रोक है। परंतु लेकिन इसमें एक प्रोविजन ये भी लिखा गया है कि परंतु अनुज्ञप्ति के नियमानुसार और चिकित्सीय और वैज्ञानिक उपयोग हेतु कर सकते हैं। मतलब अगर कहीं पर आपको पता है ना वैज्ञानिक यूज करना है, वैज्ञानिक तरीके से कोई लैब में एक्सपेरिमेंट करना है या फिर चिकित्सा प्रणाली में यूज करना है, तो उसके और लाइसेंस की शर्तों के अनुसार, ये, ये याद रखना लाइसेंस उसमें रहता है, तो लाइसेंस की अनुज्ञप्ति के अनुसार ऐसा किया जा सकता है, ठीक। आ, क्योंकि और उसके बाद में ये आपको पता चल जाएगा धारा 8 में क्या है, कुछ सक्रियाओं पर प्रतिषेध है। उसके बाद में हम लोग अगली धारा पर बढ़ते हैं, धारा नंबर पंद्रह के बारे में। धारा पंद्रह क्या प्राविधान करती है कि पोस्त तृण के संबंध में उल्लंघन के लिए दंड, पोस्त, ये भी वो जो तृण होते हैं ना, तृण को शायद मेरी ख्याल से वो जो आगे नुकीला भाग होता है पत्तियों का, तो अनुज्ञप्ति जो इसकी जो पोस्त, ये भी एक प्रकार का पौधा होता है, ये आप याद रखिएगा कि पोस्त तृण के संबंध में जो होता है आ, इसके उल्लंघन के लिए दंड देना है, आ, दंड का प्रावधान इसमें आ, दिया गया है। आ, एक मिनट, आ, तो इसमें क्या है, धारा पंद्रह में पोस्त तृण के संबंध के उल्लंघन के लिए दंड, अनुज्ञप्ति की शर्तों के उल्लंघन पर पोस्त के उत्पादन, पोस्त भी एक प्रकार का पौधा ही होता है, आ, इसके आयात निर्यात, तो पोस्त से संबंधित कौन सी धारा है, धारा नंबर पंद्रह, आप ये याद रखिएगा। धारा पंद्रह किससे डील करती है, पोस्त के उत्पादन, निर्यात, परिवहन, भंडारण और किसी अन्य प्रकार के उपयोग या लोप करेगा या कोई बाबत कार्य करेगा। तो धारा पंद्रह में तीन विधान है। आपको पता है इस अधिनियम में तीन प्रकार की मात्राएं हैं। मतलब एक मात्रा है कि अल्प मात्रा में एक साल का जुर्माना होगा और दस हजार, एक, एक साल की सजा होगी प्लस जुर्माना दस हजार तक का लगाया जाएगा। लेकिन अगर वहीं पे वाणिज्यिक मात्रा है, वाणिज्यिक मात्रा का मतलब होता है वाणिज्यिक मात्रा से कम है लेकिन अल्प मात्रा से ज़्यादा। आपको पता है ये मात्रा की इकाई जो होता है वो जो डिपार्टमेंट होता है वो ये तय करता है कि कितनी मात्रा ये समय समय पर बदली भी जा सकती है, को अल्प मात्रा कहा जाएगा। अल्प का मतलब अगर आपके पास थोड़ा सा है तो एक साल की जो सजा होगी प्लस दस हज़ार का जुर्माना लगाया जाएगा। लेकिन अल्प से थोड़ा सा ज़्यादा है लेकिन वाणिज्यिक मात्रा से कम है ना, पता अगर आप वाणिज्यिक मात्रा हो जाएगी तो उसको तो बेचा जा सकता है बड़ा बड़ा ढेर लगा करके, तो उतनी नहीं है। अल्प से ज़्यादा और वाणिज्यिक से कम है तो आपको दस साल तक की सजा हो सकती है प्लस एक साल तक का जुर्माना। ये तीनों पॉइंट याद रखना, ये इस अधिनियम में जहां कहीं भी ये तीनों दंड दिए गए हैं इसी प्रकार से दिए गए हैं। अल्प मात्रा है तो एक साल की सजा प्लस दस हजार का जुर्माना, अगर वाणिज्यिक मात्रा से कम है और अल्प मात्रा से ज़्यादा है तो दस साल तक की सजा प्लस एक लाख का जुर्माना। और अगर वाणिज्यिक मात्रा, वाणिज्यिक मात्रा मतलब व्यापारिक मात्रा, व्यापारिक मात्रा में आप गोदाम भर सकते हैं ना, तो क्या होता है इसमें अगर ऐसी कंडीशन में आप पाए जाते हैं, धारा पंद्रह के अपराधी होते हैं, तो आपको दस से बीस साल तक की सजा हो सकती है प्लस आपका जुर्माना भी बढ़ाया जा सकता है। तो आप ये याद रखिएगा। तो इसके बाद में क्या हो गया है, हम लोग चलते हैं आगे। अगली धारा हम लोग देखते हैं कौन सी है, धारा नंबर सोलह। धारा सोलह बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कोका के पौधे, किससे धारा सोलह संबंधित है, कोका के पौधे और कोका की पत्तियों के संबंध में उल्लंघन के लिए दंड। तो कोको, कोको कोला आपको याद है ना, कोको कोला ढेर ढेर सारे लोग पीते हैं। तो कोका के पौधे, हालांकि वो कोको कोला नहीं है, मैं मजाक के लिए बोल रहा हूँ, कोका का एक पौधा होता है एक तरह के साथ, उसकी पत्तियों के उल्लंघन के लिए दंड है, ठीक, उसकी पत्तियों के संबंध में, उसकी पत्ती में ही सब कुछ होता है। तो किसी आदेश या अनुज्ञप्ति के उल्लंघन पर अगर खेती करेगा, क्रय विक्रय करेगा, वही सारे चीज़, आयात निर्यात, क्रय विक्रय, भंडारण, वो सारे चीज़ इसी में आ जाते हैं। बार बार वो मैंने लिखा नहीं है, लेकिन बस यही समझिएगा कि कोको कोला से संबंधित उसके पौधों पत्तियों से का कोई भंडारण करेगा, उपयोग करेगा, निर्यात करेगा, आयात करेगा, क्रय करेगा, विक्रय करेगा, तो वो धारा 16 के तहत आरोपी कहा जाएगा। ये है कोको कोला में। और इसमें सजा क्या है, 10 साल तक की सजा है, प्लस जहां पर 10 साल तक की सजा होगी वहां पर 1 लाख का जुर्माना होगा इस अधिनियम में, इतना आप याद रखिएगा। उसके बाद में है धारा 17। धारा 17 तो आपको पता है ना, अफीम के संबंध में। किसके संबंध में धारा 17? अफीम के संबंध में है। जो कोई निकाले गए किसी आदेश, मतलब अफीम की खेती आपको करना है तो सबसे पहले किसी आदेश को आपको लेना पड़ेगा, मतलब कोई आदेश मिलेगा, कोई लाइसेंस मिलेगा आपको, लेकिन निकाले गए किसी आदेश या अनुज्ञप्ति की शर्तों के उल्लंघन में निर्मित अफीम का आयात, निर्यात, कब्जा या परिवहन या उपयोग करेगा। तो अब ये धारा 17 में फिर तीन प्रकार की मात्रा। अगर अफीम की मात्रा, अगर आप अपराधी हैं तो जो पुलिस होगी वो आपके ऊपर कैसे कार्रवाई करेगी, वो देखेगी कि आपके पास अल्प मात्रा में है तो आपको 1 साल की सजा होगी प्लस 10,000 का जुर्माना लगेगा। लेकिन अल्प मात्रा से थोड़ा सा ज़्यादा है और व्यापारिक मात्रा से कम है तब क्या होगी, 10 साल तक की सजा हो सकती है और 1 लाख का जुर्माना होगा। लेकिन अगर यही चीज़ व्यापारिक मात्रा से ज़्यादा है तो आपको क्या हो सकता है, 10 से 20 साल तक की सजा हो सकती है प्लस 1 लाख जुर्माना, जिसे न्यायालय 2 लाख तक बढ़ा सकता है। उसके बाद में धारा 17 हो गई अफीम के संबंध में। अब हम लोग बढ़ते हैं धारा नंबर 18। धारा 18 क्या कहती है कि अफीम पोस्त और अफीम के संबंध में उल्लंघन के लिए दंड। इससे पहले आप धारा 17 और 18 में कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। धारा 17 में हम लोगों ने बात किया निर्मित अफीम, ये लिखा हुआ निर्मित अफीम, और धारा 18 क्या कहती है, अफीम पोस्त और अफीम के संबंध में के उल्लंघन के लिए दंड। मतलब ऊपर क्या है, निर्मित अफीम, आप अफीम का उत्पादन कर रहे हैं ना। यहाँ पे क्या है, 18 में क्या है कि आदेश और अनुज्ञप्ति, मतलब जो लाइसेंस मिला उसकी शर्तों का उल्लंघन कर अफीम पोस्त की खेती या अफीम का उत्पादन, मैंने बताया ना 18 में क्या है, यहाँ पर आप उत्पादन कर रहे हैं, ठीक, वहां पर उत्पादन जैसा शब्द नहीं लिखा है 17 में, 17 में कहीं भी उत्पादन नहीं लिखा हो, लेकिन 18 में ऐसा है विनिर्माण, कब्जा, विक्रय, परिवहन, आयात, निर्यात का उपयोग करेगा। और अगर ऐसा है तो आप अगर पकड़े गए, क्या है, अगर अल्प मात्रा में है तो 1 साल की कारावास प्लस 10,000 का, अगर अल्प मात्रा से ज़्यादा है तो फिर 10 साल तक की सजा होगी। और यहाँ पर आप इतना याद रखिएगा, अफीम एक बहुत बड़ा पदार्थ होता है, इसलिए इसमें अगर व्यापारिक, इसमें आपको 10 से 20 साल तक की सजा इसमें भी दी जा सकती है, 10 से 20 साल तक सजा, अगर व्यापारिक मात्रा से कम है तब भी। इससे पहले हमने देखा था कि व्यापारिक मात्रा है तभी 10 से 20 साल तक की सजा दी जाती थी, नहीं तो अल्प मात्रा से ज़्यादा में केवल 10 साल तक की सजा थी। लेकिन इसमें ये पॉइंट थोड़ा 18 धारा अच्छे से आप लोग पढ़िएगा।
तथा अन्य मामलों में 10 वर्ष तक का कारावास प्लस एक साल तक की सजा है। तो जो धारा नंबर 17 और 18 है NDPS act की, ये अफीम से संबंधित है। इनको आप अच्छे से ध्यान रखिएगा कि अफीम के के संबंध में क्या होता है और निर्मित अफीम के संबंध में 17 लगती है और अफीम की पोस्ट के संबंध में 18 लगती है। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं धारा 19 के बारे में। धारा 19 क्या कहती है? खेतिहर द्वारा अफीम के गबन के लिए दंड। गबन कर देना ना, खेतिहर द्वारा जो लोग खेती करते हैं। केंद्र सरकार अफीम पोस्ट की खेती करने के लिए अवज्ञा जो खेतिहर उत्पादित अफीम या उसके भाग का गबन करेगा या अवैध व्ययन करेगा। मतलब केंद्र सरकार से आपने अगर लाइसेंस ले लिया, सपोज करिए बाराबंकी में अफीम की खूब खेती होती है, आप भी बाराबंकी के रहने वाले हैं ना, बाराबंकी में आपको पता है कि अफीम की खेती होती है यूपी के अंदर, तो वहाँ पर आप लाइसेंस ले लेते हो कि हम एक बीघे में अफीम उगाएंगे और आप दो बीघे में जो है लाइसेंस का दुरुपयोग करके आप ज़्यादा अफीम उगा लेते हो, जितना अफीम का उत्पादन होता है गवर्नमेंट से छिपा लेते हो। तो ये सारी चीज़ें क्या आएंगी, 19 के अंतर्गत आएंगी। इसमें आपको 10 साल तक की सज़ा हो सकती है प्लस एक से दो साल तक का, एक से दो लाख तक का जुर्माना लग सकता है। तो ये धारा 19 जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो है जो लोग खेती करते हैं उनसे संबंधित है। उसके बाद में धारा 20 क्या है कि कैनबिस के पौधे और कैनबिस के संबंध में दंड। तो ये 20 क्या कहता है, जो लोग भी कैनबिस की खेती करेंगे या उत्पादन करेंगे, विनिर्माण करेंगे, क्रय विक्रय करेंगे, उसके उल्लंघन पर क्या होगा, 10 साल तक की सजा होगी प्लस 1 लाख जुर्माना होगा। आपको पता है ना, अगर अल्प मात्रा है तो 10 साल तक की, और अल्प मात्रा से ज़्यादा है अगर तो क्या होगा, 10 साल की कैद होगी और 1 लाख जुर्माना लगेगा। और अगर व्यापारिक मामला आ, मात्रा है तो क्या होगी, 10 से 20 साल तक की सज़ा हो सकती है और जो है जुर्माना 1 से 2 लाख तक न्यायालय बढ़ा सकती है। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं धारा 21 के बारे में। इसमें बहुत सारी धाराएं हैं और ये अधिनियम बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए इसको आप हर धाराएं आपको याद होनी चाहिए, इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है। धारा 21 क्या है कि विनिर्मित औषधियों और विनिर्मित के संबंध में उल्लंघन के लिए दंड। आपको पता ना, औषधि बनाई जाती है, विभिन्न प्रकार की दवाएं बनाई जाती है, औषधियाँ बनाई जाती हैं, तो उनसे संबंधित जो भी आयात निर्यात करेगा ना, क्या होगा, भंडारण करेगा, उपयोग करेगा, तो ऐसे क्या है, आदेश और शर्तों का उल्लंघन। इसमें हर शब्द में आपको लाइसेंस लेना है और आप लाइसेंस का जब भी दुरुपयोग करेंगे, आप अनुज्ञप्ति का जो आज्ञा ली है आपने सरकार से, बिना सरकार के आज्ञा के आप नहीं कर सकते हैं। आप औषधि बना दिए, ज़्यादा मात्रा में बना दी, या उसका आप गबन कर रहे हैं, गलत उपयोग कर रहे हैं, तब वहाँ पर धारा 21 लगा, लगाई जाएगी। और आपके पास बरामद हो गई, जांच हुई, आपके पास ये बरामद हो गई, तो उसमें क्या होगा, एक साल की सजा होगी प्लस दस हज़ार रुपये जुर्माना होगा अगर अल्प मात्रा है तो। व्यापारिक मात्रा से कम है और अल्प मात्रा से ज़्यादा है तो 10 साल तक की कैद होगी प्लस 1 लाख जुर्माना लगेगा। और अगर व्यापारिक मात्रा में आपके पास मिल जाती है तो आपकी सज़ा 10 से 20 साल हो सकती है और जुर्माना भी 1 से 20 दो लाख या एक से बीस लाख तक बढ़ाया जा सकता है। उसके बाद में धारा इक्कीस आपको समझ में आ गया ना, विनिर्मित औषधियों से संबंधित। उसके बाद में धारा 22 हम लोग पढ़ते हैं। धारा 22 क्या कहती है? मनः प्रभावी पदार्थ के संबंध में उल्लंघन के लिए दंड। अब मनः प्रभावी पदार्थ क्या होते हैं? जो मदहोश करने वाले होते हैं। इसके लिए भी आपको क्या लेना पड़ता है? आज्ञा लेनी पड़ती है, लाइसेंस लेना पड़ता है। तो आदेश या अनुज्ञप्ति की शर्तों का उल्लंघन करते हुए जो विक्रय, क्रय, कब्जा, परिवहन, आयात, निर्यात और उपयोग करेगा और उसके पास अगर जांच पड़ती है, अल्प मात्रा में मिल जाता है मना प्रभावी पदार्थ, कोई भी पदार्थ जो मन जो मन को भटकाए ना, जो मदहोश करे, अगर अल्प मात्रा में मिलता है तो एक साल तक की सजा होगी प्लस दस हजार का जुर्माना लगाया जाएगा। और अल्प मात्रा से ज़्यादा किंतु व्यापारिक मात्रा से कम है तो क्या होगा, दस साल तक की सजा प्लस एक लाख तक का जुर्माना। और इसके बाद में अगर व्यापारिक मात्रा से ज़्यादा है, से संबंधित है, तो आपको दस से बीस साल तक की सजा होगी और प्लस जुर्माना जिसे दो लाख तक बढ़ाया जा सकता है। इसके बाद में हम लोग महत्वपूर्ण धारा बात करते हैं, धारा सत्ताईस के बारे में। धारा सत्ताईस क्या है? स्वापक या मना प्रभावी पदार्थ के उपयोग के लिए दंड। मतलब आपको कई सारे होते हैं ना, कोकीन का नाम आपने सुना होगा, बॉलीवुड की फिल्मों में खूब दिखाया जाता है। कोकीन, मॉर्फिन, डाइसेटाइल मॉर्फिन या कोई अन्य औषधि या कोई अन्य मना प्रभावी पदार्थ अगर आप उपयोग करते हैं तो अन्य में क्या हो जाता है, धारा सत्ताईस लगती है ना जो, तो यहाँ पे क्या होगा, आपको एक वर्ष का कारावास प्लस बीस हजार तक का जुर्माना लगेगा। और ऐसा कोई पदार्थ जो उपधारा एक से भिन्न है, मतलब ये जो उपधारा एक है वहाँ पर क्या होगा, आपको छः माह की सजा होगी ना, मतलब जो इसमें नहीं है उनके अतिरिक्त कोई अगर आप नया खोज करके लाते हैं तो आपको अगर कोई अन्य प्रकार की वो मिलावट करके बनाते हैं अन्य पदार्थ से ना, तो उसमें क्या होगी, छः माह की कद, कैद प्लस दो हज़ार तक का जुर्माना। उसके बाद में सत्ताईस का का है एक देख लेते हैं, अवैध व्यापार का वित्त पोषण करने के लिए। और जैसे आप पता है ना सत्ताईस क्या हम लोगों ने देख लिया, अब सत्ताईस का का भी है। सत्ताईस का का क्या कहता है, अवैध व्यापार होता है जब किसका होता है, का वित्त पोषण करने और अपराधियों को संश्रय देने के लिए। मतलब कोई अगर अपराधी है इसमें और आप उसको शरण दे रहे हो, आप किसी को पैसे देकर अवैध व्यापार करा रहे हो, तो आप भी दोषी हो और आपको दस साल से कम की सजा नहीं होगी और जिसे बीस साल तक बढ़ाया जा सकता है ना। आपको पता है ना कि जो लोग इसको प्रमोट करते हैं ऐसे अपराध को पैसे दे करके तुम करो हम तुम्हारे पास साथ हैं, तो वो भी सजा है और जुर्माना भी एक लाख का जिसे दो लाख तक बढ़ाया जा सकता है। तो ये हो गया धारा नंबर सत्ताईस। उसके बाद में हम लोग लास्ट धारा पे बात करते हैं, धारा इक्यावन। इक्यावन में क्या कहा गया, आपको पता ना, पुलिस कहीं तलाशी करती है, कहीं गिरफ्तारी करती है, तो पुलिस को कुछ नियम कानून के तहत कार्रवाई करनी पड़ती है। तो उन्हीं शर्तों के बारे में बताया गया है कि वे शर्तें जिनके तहत तलाशी ली जाएगी ना, कोई स्त्री है तो पुलिस कैसे तलाशी लेगी, कोई पुरुष है तो कैसे तलाशी लेगी, तलाशी के कुछ नियम कानून होते हैं ना, सीआरपीसी में ये सब दिए गए हैं।
तो उन्हीं नियम कानून को फॉलो करेगी पुलिस, उन्हीं नियम कानून को पालन करते हुए पुलिस क्या करेगी, कार्रवाई करेगी। कौन सी कार्रवाई करेगी? तलाशी की कार्रवाई। तो ये सारी धाराएं आपको याद होनी चाहिए, एक बार फिर से देख लीजिएगा आप। धारा आठ में, धारा पंद्रह, धारा सोलह, धारा सत्रह, धारा अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, सत्ताईस, सत्ताईस का का, उसके बाद में इक्यावन। इसमें कुछ ज़्यादा समय लगा है, लेकिन ये बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है और हमारे दैनिक जीवन से काफ़ी मिलता जुलता भी है।